Hello friends, welcome on Utkarsh online platform. आपने गाड़ियों पे लिखे हुए स्लोगन्स देखे होंगे, पोस्टर्स देखे होंगे और बहुत ही इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग स्लोगन्स भी लिखे होते हैं। कई बार टैगलाइंस लिखी होती है, बुरी नज़र वाले तेरा मुंह काला, फिर मिलेंगे एक्सेट्रा। तो क्या आपने सोचा है कि ये सब लगाना क्या वैलिड है या नहीं है, क्या ये लीगल है कि नहीं है? आपके माइंड में ये क्वेश्चन जरूर आया होगा। तो आज हम इसी मुद्दे को डिस्कस करने जा रहे हैं कि क्या गाड़ियों पे स्लोगन लगाना, पोस्टर्स लगाना, क्या ये लीगल है या इलीगल है। तो देखिए, हम बात करें अगर राजस्थान की, तो राजस्थान में थर्ड ऑफ सितंबर 2019 में राजस्थान पुलिस ने एक सर्कुलर निकाला था और उस टाइम पे जो स्लोगन्स लगे रहते हैं, जो पोस्टर्स लगे रहते हैं, सबको बैन कर दिया गया था। और उस टाइम पे जो भी, जिसकी भी गाड़ी पे ऐसा कुछ दिखा था उस पे फाइन जो है वो इम्पोज किया गया था। अगर हम ओवरऑल इंडिया की बात करें तो इस संबंध में कोई एक कानून नहीं है। किसी स्टेट में ये लीगल है तो किसी स्टेट में ये इलीगल है, वहाँ पे बैन लगाया जा रहा है। जैसे कि मद्रास हाई कोर्ट का 2020 का एक जजमेंट है जिसमें मद्रास हाई कोर्ट ने क्वेश्चन उठाया है कि ये स्लोगन्स वगैरह गाड़ी पे क्यों लगाए जा रहे हैं। इसी तरीके से बॉम्बे हाई कोर्ट का 2019 का और इलाहाबाद हाई कोर्ट ने भी 2019 में कहा था कि ऐसे स्लोगन्स और ऐसे स्टिकर्स जो है वो गाड़ियों पे नहीं लगाए जाने चाहिए क्योंकि ये दूसरे ड्राइवर्स को डिस्ट्रैक्ट करते हैं। और उसके साथ साथ ही ये क्या कर रहे हैं, ये आपको इसमें क्या हो रहा है, जो व्यक्ति ऐसे स्लोगन लगा रहा है, अपनी कास्ट को दिखा रहा है या अपने रिलीजन को दिखा रहा है या किस पॉलिटिकल पार्टी से वो बिलोंग करता है उसको वो दिखा रहा है, तो ये दिखाकर वो क्या शो करना चाहता है रोड के ऊपर। तो ये स्लोगन देखे जाए तो बहुत ही डिस्क्रिमिनेटरी है और बहुत डिस्ट्रक्शन भी पैदा करते हैं। ये एक तरीके से पुलिस को भी रोक रहे हैं कि किसी पॉलिटिकल पार्टी ने अपना एक झंडा लगा रखा है, अपना स्लोगन, अपना नाम लिख रखा है, तो बता रहे हैं कि हम ये हैं, हम पे एक्शन मत लीजिए। किसी एडवोकेट ने अपना स्टिकर लगा रखा है, तो देखिए जो प्रोफेशन से रिलेटेड जो पर्सन होते हैं, जैसे डॉक्टर है, एडवोकेट है, वो स्टिकर्स लगाते हैं तो उसका पर्पस क्या रहा हुआ है। बार काउंसिल ऑफ इंडिया ने स्टिकर्स इशू किए for advocates. What was the main purpose behind that stickers? Purpose ये है कि जो पार्किंग स्पेस रहता है, कोर्ट में जा रही हैं, पार्किंग स्पेस इज लिमिटेड, तो वहाँ पे जो डॉक्टर्स होते हैं, अगर हम हॉस्पिटल की बात करें या अगर हम कोर्ट की बात करें, तो जो एडवोकेट्स हैं उनको इजीली पार्किंग मिल जाए, तो उसकी वजह से कुछ उनके फेवर में ये चीज़ें रहे, तो उस वजह से उनको स्टिकर्स जो है वो अलाउ किए गए हैं। वो स्टिकर्स तक जहाँ बात आती है वहाँ तक ठीक है, लेकिन जो हम देखते हैं जो विंड स्क्रीन्स होती है वहाँ पे बड़े-बड़े पोस्टर्स लगे हुए हैं, हनुमान जी की किसी ने फोटो लगा रखी है, क्या वो हानिकारक नहीं है? क्या दूसरा व्यक्ति जो उससे देखता है क्या उसे वो डिस्ट्रैक्ट नहीं होता? या जो कार का ड्राइवर खुद है उसकी विजिबिलिटी उससे कम नहीं होती है कि वो पीछे नहीं देख पाता है? तो ये चीज़ें जो है ये बहुत ही हानिकारक है और इस पे एक कानून ऐसा बनना चाहिए और पूरे तरीके से पूरे भारत में इसके ऊपर जो रोक है वो लगनी चाहिए। अभी हम बात करें तो स्टेट वाइज इसमें अलग-अलग स्थिति जो है, जैसे कि अगर हम बात करें, ये लिखे हुए हैं हमारे सामने, जैसे दिख रहे हैं माई ड्राइविंग स्किल्स मी टू, ये सारी चीजें जो हैं इनकी अगर हम बात करें तो ये खुले आम हमें देखने को मिलती है। इसके संबंध में कोई विशेष कानून नहीं है। अगर हम बात करें मोटर व्हीकल एक्ट की, तो मोटर व्हीकल एक्ट के सेक्शन 177 जो है वो ये प्रोविजन करती है, जो कि रेसिड्यूसरी पनिशमेंट क्लॉज है एक, जो ये बात करती है कि अगर कोई भी पनिशमेंट, जिस कोई भी ऑफेंस या कोई एक्ट जिसके लिए कोई पनिशमेंट स्पेसिफिकली अगर नहीं दे रखी है तो उसके लिए हंड्रेड रुपीज़ का फाइन होगा और सब्सिक्वेंटली अगर किया जाता है तो थ्री हंड्रेड रुपीज़ तक का फाइन हो सकता है। तो ये जो एरिया है वो उसी दायरे में फॉल करता है। तो जिस भी स्टेट ने अगर इसको बैन कर रखा है तो वो सेवन, वन सेवेंटी सेवन सेक्शन के इंटरप्रिटेशन जो क्लॉज है, इंटरप्रिटेशन पे ही डिपेंड करता है। अब हम एक और मुद्दा डिस्कस करते हैं नंबर प्लेट का। अभी हमने डिस्कस किया कि गाड़ियों पे जो स्लोगन स्टिकर्स लगे हैं, दूसरा हम डिस्कस कर रहे हैं कि जो नंबर प्लेट होती है उस पे कुछ व्यक्ति होते हैं वो नंबर इस तरीके से लिखाते हैं कि वो फैंसी लगे या वो किसी कास्ट को या रिलीजन को शो करे। जैसे कि ये हम देख रहे हैं यहाँ पे ये एक गाड़ी है जिसके नंबर प्लेट पे कास्ट लिखाई हुई है जाट, जो ये टोटली इलीगल है। मोटर व्हीकल एक्ट के जो रूल्स है, सेंट्रल मोटर व्हीकल्स रूल्स का फोर्टीन फिफ्टी नंबर रूल्स जो है वो कंप्लीटली बात करता है कि जो नंबर प्लेट है वो इस तरीके से नहीं हो सकती है। यहाँ पे तो नंबर प्लेट है ही नहीं, यहाँ पे तो सिर्फ कास्ट जो है उसको शो कर रखा है। ये जो हम देखें इसमें ये फोर है, फोर को दै की तरीके से दिखा रखा है, ये वन है, ये टू है, ये नाइन है। तो ये फोर वन टू नाइन जो नंबर है उसको दारू करके लिखा रखा है, तो ये कंप्लीटली इलीगल है। देखिए ये से हम इसकी बात करें तो यहाँ पे ये नंबर खूब सारे हैं, लेकिन बाकी सारे नंबर बहुत छोटे दिखाए हैं और इसको नो को बहुत बड़ा दिखाया है। तो ऐसी गाड़ियां भी हमें खूब देखने को मिलती है, लेकिन ये कंप्लीटली इलीगल है। ये नंबर है बॉस, तो यहाँ पे eight zero five five, eight zero five five जो नंबर है उनको इस तरीके से लिखा है कि वो एट जीरो फाइव फाइव नहीं बल्कि बॉस देखने को मिलता है। इसी तरीके से हम ये देख रहे हैं बाबा, ये क्या नंबर लिख रखा है, तो ये जो नंबर है नाइन वन नाइन वन, nine one nine seven, ये नाइन वन नाइन सेवन नंबर जो है उसको इस तरीके से लिखा है कि ये बाबा दिख रहा है। तो इस जिस भी तरीके से ये नंबर लिखे जा रहे हैं तो ये कंप्लीटली इनवैलिड है according to the rules of MV motor vehicles के जो भी रूल्स है जो सेंट्रल लॉ ने बनाए, जो सेंट्रल ने बनाए हैं उसके अकॉर्डिंग ये जो है ये कंप्लीटली इलीगल है। तो जो नंबर प्लेट पे ये इस तरीके से जो लिखा जाता है वो कंप्लीटली इलीगल है। और जहां तक हम बात करते हैं स्लोगन्स की, स्टिकर्स की, तो उसके संबंध में हर स्टेट जो है उसके अनुसार स्थिति जो है वो अलग है। कहीं पे इसको बैन किया गया है और कहीं पे इसको बैन नहीं किया गया है। तो जब तक पूरे राष्ट्र में ऐसा कोई एक कानून और ऐसा कोई एक नियम नहीं बन जाता है जो स्पेसिफिकली ऐसा डिक्लेयर करे, तब तक हम ये नहीं कह सकते हैं कि ये स्लोगन्स या स्टिकर्स जो है वो इलीगल है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.